हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, गुड मॉर्निंग। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने channel triple C by first study पर। आइए स्टार्ट करते हैं आज के इस क्लास को। और आज इस क्लास में 35 मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को शामिल किया है। ये सभी प्रश्न आपके होने वाले ट्रिपल सी एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। सो आप सभी इस क्लास को लास्ट तक अवश्य देखें। जो भी साथी क्लास में आ चुके हैं आप सभी एक बार शेयर कर दो ताकि और भी बच्चे और भी साथी इस क्लास को ज्वाइन कर पाएँ। और आप सभी को बता दें, अगर आप ट्रिपल सी एग्जाम के लिए chapter wise e book download करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, जहां से आप ले सकते हैं। अभी आपको 50% डिस्काउंट के साथ मिल जाएगी। ये डिस्काउंट केवल आज रात 11 बजे तक ही मान्य होगा। आपको डिस्काउंट कैसे मिलेगा, तो इसके लिए आपको डिस्काउंट कोड इस्तेमाल करना होगा। डिस्काउंट कोड है देव फिफ्टी। जैसे ही आप देव फिफ्टी लेकर के अप्लाई करते हैं तो आपको 50% का डिस्काउंट यहाँ पर मिल जाएगा। ठीक है, तो आइए स्टार्ट करते हैं। आज का सबसे पहला प्रश्न आपके सामने आ चुका है और इसमें आपसे पूछा गया है डैश का प्रयोग करके, डैश का प्रयोग करने से ईमेल एड्रेस याद करने की आवश्यकता नहीं रहती है। मीन्स किसका इस्तेमाल करने से आपको ईमेल एड्रेस याद करने की आवश्यकता नहीं रहती है। Browser, search engine, address book या फोन बुक। यहां पर कौन सा आपका करेक्ट आंसर है? तो यहां पर सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, एड्रेस बुक। एड्रेस बुक का प्रयोग करने से ईमेल एड्रेस याद करने की आवश्यकता नहीं रहती है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड का जवाब करेंगे आप सभी। यहाँ पर आपसे पूछा है डैश ईमेल के विषय में बताता है। ईमेल के विषय में कौन बताएगा? सीसी, बीसीसी, टू या फिर सब्जेक्ट। आप किसी को मेल भेज रहे हैं, ठीक है, और किसी को अगर आप मेल भेज रहे हैं तो आपने क्या मेल में लिखा है उसके बारे में कौन बताएगा? उसके बारे में सब्जेक्ट बताएगा, यानी कि यहां पर हो जाएगा डी। मेल के विषय के बारे में सब्जेक्ट बताएगा। जब आप किसी को मेल करते हैं तो आपने देखा होगा टू के सेक्शन में तो आप ईमेल एड्रेस डालते हैं जिनको मेल भेजना होता है। ठीक है, इसके बाद में आपने देखा होगा सब्जेक्ट का भी एक रहता है सेक्शन, यहां पर आप सब्जेक्ट डालेंगे। मीन्स आप जो मेल भेज रहे हैं उसका सब्जेक्ट क्या है, ठीक है, वो आप यहाँ पर उसका टाइटल या सब्जेक्ट यहाँ पर आप डाल देंगे, जिससे ये पता चले कि आपका मेल किस विषय पर है, आपकी प्रॉब्लम क्या है। इसके बाद में फिर आप नीचे यहाँ पर अपना जो भी लिखना चाहते हैं मेल वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं। ठीक है, एक सवाल और यहाँ से पूछा जाता है कि क्या बिना सब्जेक्ट लिखे मेल को भेज सकते हैं? तो आंसर होगा यस, भेज सकते हैं। अगर आप सब्जेक्ट नहीं लिखते हैं तो भी मेल भेजा जा सकता है। ठीक है, तो ये भी आपको थोड़ा सा ध्यान रखना होगा।
ईमेल अकाउंट का स्टोरेज एरिया जहाँ सभी मेल स्टोर होती हैं उसे कहते हैं, जहाँ सारे मेल स्टोर होते हैं। ये क्वेश्चन वैसे काफ़ी पॉपुलर है, एग्जाम में कई बार पूछा गया है और अलग-अलग तरह से पूछा जाता है। तो आपको समझना है ईमेल अकाउंट का स्टोरेज एरिया जहाँ सभी मेल स्टोर होते हैं उसे किस नाम से जाना जाता है? अटैचमेंट, हाइपरलिंक, मेल बॉक्स या address book. Question number third आपके सामने है, आप सभी जल्दी से जवाब करें। तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उसे मेल बॉक्स के नाम से जाना जाता है। ठीक है, मेल बॉक्स आपको ध्यान रखना होगा। ईमेल का पहला भाग डैश को बताता है। ईमेल का जो पहला भाग फर्स्ट पार्ट होता है वो किसे बताता है? क्या वो डोमेन नेम होता है, यूजर नेम होता है, आईएसपी या निवास का पता? ईमेल का पहला भाग, आपको पता है ईमेल एड्रेस में दो भाग होते हैं, पहला भाग और दूसरा भाग। बीच में क्या होता है, एट द रेट का सिंबल होता है। तो जो फर्स्ट वाला पार्ट होता है ये क्या होता है, ये आपका यूजर नेम होता है। So option number B correct है आपका। पहला वाला भाग यूजर नेम, बीच में एट द रेट का सिंबल, इसके बाद वाला जो पार्ट होता है ये आपका डोमेन नेम होता है। ठीक है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। निम्न में से कौन सा ईमेल क्लाइंट है? ईमेल क्लाइंट कौन सा है? आउटलुक, इंटरनेट एक्सप्लोरर, नेटस्केप, इसमें से कोई नहीं। ईमेल क्लाइंट बताइए आप। ऑप्शन पहला यहाँ पे करेक्ट होगा, माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक, ये आपका ईमेल का क्लाइंट है। ठीक है, एक ईमेल क्लाइंट प्रोग्राम है ऐसा बोल सकते हैं। तो ऑप्शन पहला यहाँ पर सही हो जाएगा। यहाँ पर आपको बताना है ईमेल भेजने के लिए डैश बटन को क्लिक करें। अगर आप ईमेल भेजना चाहते हैं, ठीक है, तो कौन से बटन को क्लिक करना होता है? फॉरवर्ड, सेंड, रिप्लाई या डिलीट। अधिकांश क्वेश्चन आज ईमेल से लिए गए हैं। तो यहाँ अगर आप ईमेल को भेजना चाहते हैं तो कौन से बटन पर आपको क्लिक करना पड़ेगा? सेंड, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, ध्यान रखना है सेंड। फॉरवर्ड आप कब करते हैं ये भी एग्जाम में पूछ लेते हैं कई बार। अगर आपके पास कोई मेल आया है, यानी कि आपने कोई मेल रिसीव किया है और उस मेल को आप किसी और थर्ड पर्सन को भेजना चाहते हैं, तो उसको हम क्या कर देते हैं, उसको आप फॉरवर्ड कर देते हैं, है ना, तब उसको फॉरवर्ड करते हैं। सेंड जब आपने मेल कंपोज किया है, लिखा है, बनाया है, उसको आप सेंड करते हैं। रिप्लाई कब करते हैं? आपके पास कोई मेल रिसीव हुआ है और उसी व्यक्ति को आप रिप्लाई करना चाहते हैं, मीन्स उस मेल का जवाब देना चाहते हैं, तो हमें रिप्लाई करना होता है, तब हम रिप्लाई पे क्लिक करते हैं। तो फॉरवर्ड, रिप्लाई और सेंड में क्या डिफरेंट है ये आपके समझ में आ गया होगा।
ईमेल भेजने और प्राप्त ईमेल को पढ़ने के लिए अपने अकाउंट में डैश करें। अगर ईमेल आप भेजना चाहते हैं या पढ़ना चाहते हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा? मान लिया आपकी ईमेल आईडी पर किसी ने मेल भेज दिया, आपके पास मेल आया है, उस मेल को आप पढ़ना चाहते हैं तो क्या करना पड़ेगा? साइन आउट करना पड़ेगा, लॉगिन करना पड़ेगा, सर्च या सॉर्ट करना पड़ेगा। यहाँ पर क्या हो जाएगा? तो सिंपल है, लॉगिन करना पड़ेगा। ठीक है, आपको लॉगिन करना होगा। सबसे पहले लॉगिन करेंगे, इसके बाद ही आप मेल को पढ़ पाएंगे। हालांकि मोबाइल फ़ोन में तो आप एक बार लॉगिन करते हैं उसके बाद वो हमेशा लॉगिन ही रहता है, बस आपने अपना जीमेल ओपन किया और मेल जो भी रिसीव हुआ उसको पढ़ सकते हैं। लेकिन अगर आप किसी कंप्यूटर पर या किसी दूसरे कंप्यूटर पर मेल पढ़ना चाहते हैं तो फिर आपको लॉगिन ही करना पड़ेगा। ठीक है, तो यहाँ पर जो सही जवाब होगा वो होगा लॉगिन। आप लॉगिन करेंगे, इसके बाद में मेल को पढ़ सकते हैं जो भी आपको रिसीव हुआ है। प्राप्त मेल को किसी दूसरे को भेजने के लिए डैश पर क्लिक करें। अभी अभी हमने आपको बताया था, आपको कोई मेल रिसीव हुआ है, कोई मेल आपको प्राप्त हुआ है, उस मेल को आप किसी और को भेजना चाहते हैं तो रिप्लाई करेंगे, रिप्लाई ऑल कर देंगे, फॉरवर्ड या सेंड। तो फिर आप क्या करेंगे, ऑप्शन नंबर सी फॉरवर्ड करेंगे आप, क्योंकि आपको जो मेल प्राप्त हुआ है वो आप किसी और को भेजना चाहते हैं, इसलिए आपको फॉरवर्ड करना पड़ेगा। ठीक है, और अगर आप उसका उत्तर देना चाहते थे, जवाब देना चाहते थे, तो आपको रिप्लाई करना पड़ेगा। निजी सूचना का प्रारूप जो ईमेल में जोड़ा जाता है उसे डैश कहते हैं। उसे एड्रेस, सिग्नेचर, बॉडी या सब्जेक्ट कहते हैं। देखिए, निजी सूचना का प्रारूप जो ईमेल में जोड़ा जाता है उसे क्या बोलते हैं? जब आपके पास कोई मेल प्राप्त होता है किसी कंपनी का, या आपने देखा होगा किसी इंस्टीट्यूट का कोई मेल जब रिसीव आपको होता है, तो वहां पर क्या होता है, मेल दिया होता है और वहां पर ऐसे thanks करके लिखा होता है, thanks, ठीक है, एंड विद रिगार्ड्स वगैरह ऐसे लिखा होता है, और यहाँ पर उनका पूरा डिटेल होता है। यहाँ नीचे आप देखेंगे ध्यान से तो यहाँ पर इंस्टीट्यूट का नाम होता है, उनका ईमेल एड्रेस होता है, और भी बहुत चीज़ें जो भी आप यहाँ पे देना चाहते हैं, लोगो हो सकता है। तो ये सारी चीज़ें होती हैं, इनको क्या बोला जाता है, इसको सिग्नेचर बोला जाता है, ऑप्शन नंबर बी। तो निजी सूचना का प्रारूप जो ईमेल में जोड़ा जाता है उसे आप सिग्नेचर के नाम से जानते हैं। जैसे मान लिया आप चाहते हैं कि हम जब किसी को मेल भेजें तो आपका जो मेल आपने लिखा है वो तो जाएगा ही जाएगा, साथ में सिग्नेचर भी आप ऐड कर सकते हैं। सिग्नेचर मीन्स यहाँ पर आप अपने बारे में कुछ टेक्स्ट लिख सकते हैं, कोई इमेज वगैरह भी लगा सकते हैं। जैसे आप अपने इंस्टीट्यूट का नाम लिख सकते हैं, उसका लोगो लगा सकते हैं, ठीक है।
और यहाँ पर अपना ईमेल आईडी दे सकते हैं और भी चीज़ें जो भी आप यहाँ देना चाहते हैं वो दे सकते हैं। अब जब भी आप मेल भेजेंगे किसी को तो उसके साथ में ये ऑटोमेटिक अपने आप जाएगा, ठीक है, ये अपने आप चला जाएगा। तो ये ध्यान रखना, इसे बोलते हैं सिग्नेचर। दूसरा एक सवाल यहाँ से बनता है कि सिग्नेचर में अधिकतम कितने कैरेक्टर आप इंसर्ट कर सकते हैं, मीन्स कितना लिख सकते हैं। तो सिग्नेचर में दस हजार कैरेक्टर आप लिख सकते हैं, ये नोट कर लेना आपको, दस हजार कैरेक्टर ही आप यहाँ पर लिख सकते हैं as a signature. Email address help at triple C wifi dot com में यूजर नेम क्या है, इसमें यूजर नेम आपको बताना है कौन सा है, डॉट कॉम है, हेल्प है, एट द रेट का सिंबल या ट्रिपल सी वाईफाई स्टडी, बताइएगा यूजर नेम इसमें कौन सा है। तो सिंपल सी बात आपको बताया था, जो ईमेल का पता होता है इसमें एट द रेट से पहले का पार्ट यूजर नेम होता है और इसके बाद का पार्ट डोमेन नेम होता है। सो यहाँ पर ऑप्शन बी आपका करेक्ट होगा, ये यूजर नेम है आपका help. U H I D number का फुल फॉर्म क्या होता है, यू एच आई डी नंबर का full form, U H I D का पूरा नाम क्या होता है, तो इसका मतलब होता है unique health identification, unique health identification, ठीक है, option number C. G to G का पूरा नाम गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट है, क्या ये सही है? G to G full form क्या है, गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट, तो बिल्कुल सही है, ऑप्शन पहला यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ईमेल संदेश इस रूप इस रूप में प्रेषित किए जाते हैं, ईमेल संदेश किस रूप में प्रेषित किए जाते हैं? ऑप्शन है packet, bars, fragment, datagram. Simple है, ऑप्शन पहला हो जाएगा पैकेट्स के रूप में प्रेषित किए जाते हैं, फर्स्ट ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर है। उमंग ऐप में एन का पूरा नाम क्या होता है, बताइएगा। उमंग ऐप में एन का फुल फॉर्म, एन का मतलब हो जाएगा न्यू एज, ठीक है, unified mobile application for new age governance होता है इसका पूरा नाम, तो न्यू एज यहाँ पे राइट आंसर होगा। इंटरनेट द्वारा कई उपयोगकर्ताओं और सिस्टम के बीच फाइल्स और डॉक्यूमेंट्स के शेयरिंग, प्रोसेसिंग और मैनेजमेंट को कहते हैं। Online collaboration, searching, chatting, socialising. देखिए पूछ रहा है इंटरनेट द्वारा, है ना, इंटरनेट द्वारा कई उपयोगकर्ताओं यानी कि यूजर्स और सिस्टम के बीच फाइल्स और डॉक्यूमेंट्स के शेयरिंग, प्रोसेसिंग और मैनेजमेंट को क्या कहते हैं? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑनलाइन कोलैबोरेशन, ऑप्शन नंबर पहला यहाँ पे करेक्ट है। आधार कार्ड किसके द्वारा जारी किया गया, यानी कि आधार कार्ड जो होता है ये किसके द्वारा जारी किया गया है?
U I D A I के द्वारा, ठीक है। आधार कार्ड कौन जारी करता है? यू आई डी ए आई जारी करता है। इसका फुल फॉर्म क्या होता है? Unique identification authority of India. Unique identification authority of India यानी कि भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण के द्वारा आधार कार्ड को जारी किया जाता है। आप एक दोस्त के साथ तत्काल वास्तविक समय संचार के लिए क्या उपयोग करेंगे? रियल टाइम में आपको कम्युनिकेशन करना है तो आप किसका इस्तेमाल करेंगे? इंस्टेंट मैसेजिंग का, ईमेल का, यूजर नेम, यूजनेट का, सॉरी यूजनेट का या ब्लॉग का? देखिए, जब कभी भी आप तात्कालिक अगर संचार करना चाहते हैं तो इंस्टेंट मैसेजिंग का इस्तेमाल करना पड़ेगा। इंस्टेंट मैसेजिंग के अंतर्गत जैसे आपका व्हाट्सएप हो सकता है, ठीक है, आप व्हाट्सएप का इस्तेमाल कर सकते हैं, आप टेलीग्राम का इस्तेमाल कर सकते हैं, जहां पर रियल टाइम में आप कम्युनिकेशन कर पाएं, ठीक है। ऑप्शन नंबर पहला करेक्ट आंसर होगा। निम्न प्रोटोकॉल में से कौन सा सिर्फ ईमेल भेजने के लिए ही उपयोग किया जाता है? केवल ईमेल को भेजना है, केवल ईमेल को भेजने के लिए हम किस प्रोटोकॉल का इस्तेमाल करते हैं? I M A P, P O P three, S M T P या एच टी टी पी? तो आंसर होगा S M T P, simple mail transfer protocol. इस प्रोटोकॉल का इस्तेमाल मेल को भेजने के लिए करते हैं। बाकी I M A P और पी ओ पी थ्री का इस्तेमाल मेल को डाउनलोड करने के लिए करते हैं, ठीक है, तो ये ध्यान रखना है। एच टी टी पी का मतलब होता है hyper text transfer protocol. QSAM सेवा का लाभ मोबाइल फोन से डैश दबाकर लिया जा सकता है। क्यूसैम सर्विस का लाभ मोबाइल फोन से कौन सा यूएसएसडी कोड इस्तेमाल करके लिया जा सकता है, बताइएगा। तो यहाँ पर हो जाएगा सी ऑप्शन, star double nine star double nine hash, ये यूएसएसडी कोड है, इसका इस्तेमाल करके आप क्यूसैम सेवा का लाभ ले सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। फेसबुक खोजकर्ता कौन है, बताओ, फेसबुक के खोजकर्ता कौन है? ऑप्शन पहला मार्क जुकरबर्ग, ठीक है, ऑप्शन फर्स्ट हमारा यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इंटरनेट पर सबसे प्रचलित सोशल नेटवर्किंग इनमें से कौन सी है? सबसे फेमस सोशल नेटवर्किंग आपको बतानी है। माई स्पेस, फेसबुक, आरकुट, फ्रेंडस्टर। तो आज की डेट में सबसे फेमस सोशल नेटवर्किंग है फेसबुक, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा। इंस्टाग्राम एक प्रकार का डैश है, ई कॉमर्स है, सोशल साइट है, एजुकेशनल साइट है, नन ऑफ these. तो इंस्टाग्राम एक प्रकार का क्या है?
एक सोशल साइट है, ऑप्शन नंबर बी होगा सोशल साइट। इनमें से किसको सोशल नेटवर्किंग साइट पर पोस्ट करना सुरक्षित है? आपकी लोकेशन, आपका जन्मदिन, उपनाम, आपके मित्रों के साथ आपकी तस्वीर। तो कौन सा सोशल नेटवर्किंग साइट पर पोस्ट करना सुरक्षित माना जाता है? ऑप्शन सी उपनाम, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर है। किस प्रकार के लोग आपको सोशल नेटवर्किंग साइट पर दिखाई देते हैं, बताइएगा। क्या होगा यहाँ पर? म्यूजिशियन, पॉलिटिशियन, क्रिमिनल्स या सभी? तो ऑप्शन डी सभी होते हैं, ठीक है, डी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। एनईजीपी कब लॉन्च किया गया? National e governance plan, NEGP का मतलब नेशनल ई गवर्नेंस प्लान को कब लॉन्च किया गया? यहां पर सही जवाब करना है सभी को, क्या होगा? 18 मई 2006, ठीक है, ऑप्शन पहला 18 मई 2006 को। और यहां पर आपको बताना है सोशल नेटवर्किंग शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम कब हुआ? सोशल नेटवर्किंग शब्द का इस्तेमाल सबसे पहले कब किया गया? तो यहाँ पर आपका सही जवाब है 1994, उन्नीस सौ चौरानवे में, ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट में आपको बताना है प्रोटोकॉल का प्रयोग एरर मैसेज की रिपोर्ट के लिए किया जाता है। प्रोटोकॉल का प्रयोग एरर मैसेज की रिपोर्ट के लिए किया जाता है, क्या होगा इसमें राइट आंसर? ट्रू या फॉल्स? तो ऑप्शन पहला हो जाएगा ट्रू। याहू मैसेंजर एक चैटिंग एप्लीकेशन है। याहू मैसेंजर एक चैटिंग एप्लीकेशन है। ट्रू फॉल्स में ही जवाब करना है। याहू मैसेंजर एक चैटिंग एप्लीकेशन है, ट्रू हो जाएगा ऑप्शन पहला करेक्ट है। एक ईमेल संदेश में सीसी क्षेत्रों में उपयोगकर्ता अन्य उपयोगकर्ताओं को नहीं देख सकते हैं, जबकि वीसीसी क्षेत्रों में उपयोगकर्ता संदेश के सभी प्राप्तकर्ताओं को देख सकते हैं। क्या ये सही है? यानी कि एक ईमेल संदेश में सीसी क्षेत्रों में, सीसी में अगर आपने जिनको भी, जिनका भी ईमेल एड्रेस डाल करके मेल किया हुआ है तो वहां पर अन्य उपयोगकर्ता एक दूसरे को नहीं देख सकते हैं, मीन्स ये नहीं जान सकते हैं कि ईमेल हमारे पास आया है किसी और के पास भी किया है, बल्कि वीसीसी में ऐसा देख सकते हैं। क्या ये सही है? तो ये हो जाएगा फॉल्स, क्योंकि ये यहाँ पर विपरीत बता दिया गया है। सीसी का मतलब होता है कार्बन कॉपी, और अगर आप सीसी में जो ईमेल एड्रेस डाल करके मेल भेजते हैं, मतलब जिनको कार्बन कॉपी आप भेजते हैं, तो वहां पर ये पता रहता है एक दूसरे को कि ये मेल हमारे अलावा और भी किसी को भेजा गया है, तो सीसी में तो पता रहता है, बट बीसीसी का मतलब होता है ब्लाइंड कार्बन कॉपी, इसमें नहीं पता रहता है। इसमें अगर आपने जिन लोगों को मेल भेजा है तो उसी को पता लगेगा केवल कि मेरे पास ही आया है, अगले को पता लगेगा कि मेरे पास ही आया है, मतलब एक दूसरे को पता नहीं लगेगा, ठीक है, बट सीसी में पता रहता है। तो यहाँ पर क्या है, ये अपोजिट है, यहाँ पर विपरीत दे दिया गया है, इसलिए फॉल्स हो जाएगा। ऑप्शन बी हमारा करेक्ट आंसर है।
आप इंटरनेट पर संदेश भेजने के लिए ईमेल का उपयोग कर सकते हैं, लेकिन फाइल भेजने के लिए नहीं कर सकते हैं। आप ईमेल पर संदेश तो भेज सकते हैं, बट कोई फाइल आप भेजना चाहें तो आप नहीं भेज पाएंगे, तो ये भी फॉल्स हो जाएगा, क्योंकि आप कोई फाइल भी भेज सकते हैं, किसी फाइल को अटैच करके भेज सकते हैं ना। और अधिकांश आपसे पूछ लेते हैं कि ईमेल में कितने साइज की फाइल को आप अटैच कर सकते हैं, अपलोड कर सकते हैं, तो 25 एमबी, 25 एमबी तक की फाइल को आप अपलोड कर सकते हैं। ईमेल एड्रेस केस सेंसिटिव होता है, ईमेल एड्रेस केस सेंसिटिव होता है, ट्रू फॉल्स में इसका जवाब करना है, क्या ये सही है? Option B, email address case sensitive होता है, नहीं, ईमेल एड्रेस केस सेंसिटिव नहीं होता है, ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। केस सेंसिटिव का मतलब समझते हैं, जहां पर केस यानी कि जो लेटर्स हैं, जैसे आपने देखा होगा कई बार जब आप पासवर्ड डालते हैं तो अगर आपने अपर केस में लिखा है, आपने जैसे मान लिया यहाँ पर पी कैपिटल बनाया है, तो जब आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो पी कैपिटल ही बनाना पड़ेगा, स्मॉल पी अगर आप बनाते हैं तो काम नहीं चलेगा। तो ये होता है केस सेंसिटिव, ठीक है। अगर पी बड़ा बनाया तो बड़ा ही बनेगा, छोटा बनाया तो छोटा ही बनेगा, बट ईमेल एड्रेस में ऐसा कुछ नहीं होता है, केस सेंसिटिव नहीं होता है। तो ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो आज की क्लास बस यहीं तक थी, और आज की इस क्लास का पीडीएफ भी आपके लिए अवेलेबल है। पीडीएफ आप सभी हमारे मोबाइल एप्लीकेशन से डाउनलोड कर सकते हैं। मोबाइल एप्लीकेशन में आपको जाना है और आपको स्टडी मटेरियल में जाना है, ठीक है। स्टडी मटेरियल में जैसे ही आप जाएंगे तो वहां पर सबसे पहले ई पीडीएफ आज वाला आपको दिख जाएगा, और कल वाले जो पीडीएफ हैं वो भी आपको वहां पर मिल जाएंगे, जिन्हें आप फ्रीली डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय।